2014 में मैंने अपने फर्स्ट Online Earning मेथड के ऊपर काम करना शुरू किया था और आज के टाइम पे उसी सेम मेथड से मैं हर महीने हज़ारों डॉलर कमाता हूँ। Online Earning करना यार बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन उस तरीके को ढूंढना जहां से आप एक्चुअल में पैसा कमा सकते हो वो थोड़ा सा ट्रिकी है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ अपने एक्सपीरियंस से कुछ Online Earning मेथड शेयर करने वाला हूं जिन पर काम करके आप विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट महीने का बीस से तीस हजार रुपए कमा पाओगे। और ये मेथड स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि स्टूडेंट्स अपने फ्री टाइम के अंदर इन मेथड्स के ऊपर काम करके एक साइड इनकम जनरेट कर सकते हो और अपने खर्चों को निकाल सकते हैं यार। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर आप भी Online Earning करना चाहते हो यार, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहें। Hello guys, welcome to our YouTube channel web Beast. तो गाइस, इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ जितने भी अर्निंग मेथड शेयर कर रहे हैं उनके ऊपर मैंने पर्सनली काम किया हुआ है और वहां से एक अर्निंग भी जनरेट करी हुई है। तो पहली बात कि ये सारे मेथड्स जेन्युइन है, बस आपको एक बार इस वीडियो को देख लेना है, सारे मेथड्स को सुन लेना है, जो भी मेथड आपको समझ आए, अच्छा लगे, आपको उसके ऊपर काम कंटिन्यू कर देना है। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो डेफिनेटली लाइक कर देना। इस वीडियो का लाइक टारगेट रखेंगे 800 लाइक्स, तो जल्दी से उस लाइक के बटन को दबा दो। और अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हो और आप भी Online Earning के अंदर इंटरेस्टेड हो यार, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो गाइस, जो सबसे पहला अर्निंग मेथड रहेगा that will be Quora. Quora एक ऑनलाइन क्वेश्चन आंसर का प्लेटफॉर्म है जहां पर जाके लोग अपने क्वेश्चंस को पोस्ट करते हैं या फिर दूसरों के पोस्टेड क्वेश्चंस का आंसर देते हैं। अब इसी वे में बहुत सारे लोग कोरा को यूज करते हैं, लेकिन मैक्सिमम लोग को ये पता ही नहीं है कि कोरा के अंदर आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन भी मिलता है, जहां पर जाके जब भी आपके आंसर को कोई लोग देखेंगे, व्यू आएंगे उसके ऊपर, तो आपको वहां से अर्निंग होने लग जाएगी। अब कोरा से अर्निंग किस तरीके से होती है मैं आपको वो बता देता हूं। तो यहां पर मैंने अपने कोरा के अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लिया है और यहां पर आपको लेफ्ट साइड में स्पेसेस का ऑप्शन दिखेगा। स्पेसेस बेसिकली होता है कि आप एक कम्युनिटी को बिल्ड करते हो कोरा के अंदर, जो लोग मिलके अपने क्वेश्चंस को पोस्ट करते हैं और वही लोग उन क्वेश्चंस का जवाब भी देते हैं। अब इस कम्युनिटी को आप फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्ड कर सकते हो और मैंने भी यहां पर मल्टीपल स्पेसेस क्रिएट करी हुई है। अगर मैं आपको अपनी ही एक स्पेस दिखाऊं, यहां पर मैंने यूट्यूब ग्रोथ के रिलेटेड एक स्पेस को क्रिएट करा है और आप फर्स्ट डे से ही अपनी स्पेसेस को मोनेटाइज कर सकते हो और मैंने भी यहां पर अपनी स्पेस को मोनेटाइज करके रखा हुआ है। अगर मैं आपको यहां पे अर्निंग सेक्शन में लेके जाऊं तो यहां पर आप देख सकते हो कि अभी करंटली मेरी जीरो अर्निंग यहां से हुई है, लेकिन टेन डॉलर्स का यहां पर मिनिमम पे आउट है। जैसे ही आपके टेन डॉलर्स कंप्लीट हो जाते हैं तो आप यहां पर जो पे आउट है वो अपने बैंक अकाउंट के अंदर ले सकते हो। पेमेंट की तो बात हो गई, लेकिन ये अर्निंग होगी किस तरीके से? तो कोरा स्पेसेस के अंदर आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, जहां पर जब भी लोग आपके अकाउंट के थ्रू कोई सब्सक्रिप्शन को परचेज करेंगे तो उससे भी आपको अर्निंग होगी और साथ ही कोई कोरा प्लस की सब्सक्रिप्शन लेगा तो वहां से भी आपको अर्निंग होगी। लेकिन जो सबसे बढ़िया मेथड है जहां से आप अर्निंग कर सकते हो वो है यार कोरा का एड रेवेन्यू शेयर। जैसे यूट्यूब के अंदर, इंस्टाग्राम के अंदर अब एड रेवेन्यू शेयर आ रहा है कि जितनी अर्निंग यूट्यूब को होती है, इंस्टाग्राम को होती है, वो अपनी अर्निंग का कुछ शेयर हमें एज अ क्रिएटर देता है। उसी तरीके से कोरा भी अपना जो एड प्रोग्राम है उससे जितनी अर्निंग करता है उसका कुछ रेवेन्यू शेयर हमें देता है।
अब वो चीज़ होती किस तरीके से कि जब आप अपने आंसर्स को पोस्ट करते हो तो उन आंसर्स के ऊपर कुछ व्यूज आते हैं और उन व्यूज के हिसाब से आपको अर्निंग हो जाती है। अब यहां पर अगर मैं आपको अपने आंसर्स के स्टैट्स दिखाऊं तो यहां पर मैंने पिछले कुछ टाइम के अंदर तीन आंसर्स दिए और यहां पर आप देख सकते हो ओवर द टाइम यहां पर उसके ऊपर कुछ व्यूज आए हैं। तो अगर आप रेगुलरली यहां पर कंटेंट डालते हो, लोगों के क्वेश्चंस का जवाब देते रहते हो, तो आपको व्यूज आने लग जाएंगे और जब आपको व्यूज आएंगे तो फिर आप वहां से एड रेवेन्यू शेयर से एक अर्निंग भी जनरेट कर सकते हो। और ये एक बहुत बढ़िया मेथड है, यहां पर आपकी कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं लगती है और आप सिंपली कोरा की mobile ऐप को यूज करके अपने mobile फोन से ही अर्निंग कर सकते हो। स्टार्टिंग के डेज में आपको ज्यादा अर्निंग नहीं होगी, आप महीने का पांच छह हजार कमाओगे, लेकिन एक लेटर स्टेज के ऊपर जाके जब आपने बहुत ज्यादा आंसर्स दे दिए तो उस टाइम पे आपको यहां से अर्निंग बहुत ज्यादा हो सकती है और आप महीने का तीस चालीस हजार रुपया बहुत इजीली निकाल सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट अर्निंग मेथड रहेगा that will be blogging. Blogging basically क्या है कि आपको अपनी खुद की एक वेबसाइट बिल्ड करनी है वर्डप्रेस के ऊपर और उस वेबसाइट के ऊपर आपको कंटेंट पोस्ट करना है। और यही चीज मैंने एज अ स्टूडेंट कॉलेज में स्टार्ट करी थी और आज के टाइम पे यही मेरा फुल टाइम करियर भी है। अब एक वेबसाइट को सेटअप करना बहुत ज्यादा ईजी है और मैंने अपनी चैनल के ऊपर एक वीडियो भी डाला हुआ है जहां पर आप स्क्रैच से सीख सकते हो कि कैसे आपको वेबसाइट को बिल्ड करना है वर्डप्रेस के ऊपर और कैसे उसकी सेटिंग करनी है। अगर आप वो सीखना चाहते हो तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, डेफिनेटली आप उसे चेकआउट कर सकते हो। अब एक बार आपकी वेबसाइट सेटअप हो गई तो उसके बाद आपको सिर्फ आर्टिकल्स को लिखना है और उन्हें पोस्ट करना है। और ये चीज स्टूडेंट्स के लिए बहुत बढ़िया है क्योंकि आप अपने फ्री टाइम के अंदर आर्टिकल्स को लिख सकते हो और उन्हें पोस्ट कर सकते हो। और मैंने भी खुद यही स्ट्रेटजी यूज करी थी एज अ स्टूडेंट, जहां पर मैंने कॉलेज में ही अपने ब्लॉग को स्टार्ट करा था और वहां पर मैं अपने फ्री टाइम के अंदर अपने आर्टिकल्स को पोस्ट करता था और आज के टाइम पे मैं उसी सेम ब्लॉग से हजारों डॉलर हर महीने कमाता हूं। मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि आप उस ब्लॉग से महीने का पचास साठ हजार रुपए कमाने लग जाओगे पहले ही दिन से, लेकिन ये जरूर है कि अगर आप वहां पे डेडिकेटेड होकर काम करते हो तो कॉलेज में रहते हुए ही आप महीने का तीस चालीस हजार रुपया बहुत इजीली निकाल पाओगे। और अगर आपने सही ढंग से अपनी फोर्स को लगाया तो आप यहां से करियर भी बिल्ड कर सकते हो और यहां से अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट अर्निंग मेथड रहेगा that will be YouTube shorts. YouTube shorts आज के टाइम पे बहुत ज्यादा ट्रेंड में है। आप यूट्यूब शॉर्ट्स को क्रिएट कर सकते हो, विद इन सेकंड्स आपकी जो शॉर्ट है वो क्रिएट हो जाती है और उन्हीं सेकंड्स के अंदर आपकी वीडियो वायरल भी हो जाती है। आज के टाइम पे मेरी मल्टीपल वीडियोस वायरल हुई हुई हैं और इसी रीजन की वजह से मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप भी यूट्यूब शॉर्ट्स को स्टार्ट कर दो। अब यूट्यूब शॉर्ट्स को 2023 में स्टार्ट करने का बेनिफिट ये है कि नेक्स्ट मंथ से यूट्यूब शॉर्ट्स मोनेटाइजेशन भी ऑन होने वाला है, जहां पर आपको यूट्यूब शॉर्ट्स के ऊपर जब व्यूज आएंगे तो आपको वहां से अर्निंग भी होने लग जाएगी। तो डेफिनेटली यार अगर आपके पास भी कुछ आइडियाज हैं, आप कुछ बना सकते हो यूट्यूब शॉर्ट्स के ऊपर, तो आपको डेफिनेटली इस चीज को स्टार्ट करना चाहिए क्योंकि अब यहां से पैसे भी बनने वाले हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट अर्निंग मेथड रहेगा that will be start a affiliate Telegram channel. Guys कुछ टाइम पहले मैंने खुद का एक एफिलिएट टेलीग्राम चैनल स्टार्ट करा था और उसके ऊपर मैं बेसिकली क्या करता हूँ कि अमेजॉन की कुछ डील्स को मैं कॉपी करता हूँ और उसके ऊपर जाके पेस्ट कर देता हूँ। अब इन डील्स को पोस्ट करते टाइम जो मैं लिंक शेयर करता हूँ वो मैं अपना एफिलिएट लिंक शेयर करता हूँ, ताकि जब भी कोई बंदा उस लिंक के थ्रू उस आइटम को परचेज करेगा तो वहां से मेरे को एक एफिलिएट कमीशन जनरेट होगा। अब ये कमीशन स्टार्टिंग के डेज में बहुत कम रहता है, लेकिन जैसे जैसे आप ग्रो करोगे वैसे वैसे आपकी अर्निंग भी यहां से ग्रो करेगी। आज के टाइम पे मैं अपने इसी सेम अर्निंग मेथड से महीने का बारह सौ पंद्रह सौ रुपये कमा लेता हूं, लेकिन धीरे धीरे जैसे ये ग्रो कर रहा है तो एक टाइम पे मैं इसी सेम मेथड से दस हज़ार बारह हज़ार रुपया भी कमाने लग जाऊंगा। तो अगर आप भी इस चीज़ के अंदर इंटरेस्टेड हो और आप सिर्फ कॉपी पेस्ट करके अर्निंग करना चाहते हो यार, तो ये बेस्ट मेथड है। यहां पर आपको सिंपली यार एक जगह से कंटेंट को कॉपी करना है, दूसरी जगह पेस्ट कर देना एंड दैट्स इट. अब इस मेथड के ऊपर मैं किस तरीके से काम करता हूं और कैसे आप ये अर्निंग स्टार्ट कर सकते हो, उसमें मैंने डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, डेफिनेटली आप उसे चेकआउट कर लेना। इसके बाद जो लास्ट अर्निंग मेथड रहेगा दैट विल बी फ्रीलांसिंग। अगर आपके पास कोई भी स्किल है, आप फोटो एडिटिंग अच्छी करते हो, वीडियो एडिटिंग अच्छी करते हो, या फिर आपको सीएसवी की बहुत अच्छी स्किल है, या आपको पीपीटी की बहुत अच्छी स्किल है, तो आप उन स्किल्स को सेल करके एक अर्निंग जनरेट कर सकते हो। फाइवर, अपवर्क और फ्रीलांसर जैसी वेबसाइट्स के ऊपर जाके आप अपनी स्किल्स के हिसाब से टास्क को उठा सकते हो और उन टास्क को कंप्लीट करने के लिए आप बीस डॉलर तीस डॉलर तक की जो अर्निंग है वो जनरेट कर सकते हो। अगर वो टास्क लंबा है, उसमें टाइम ज्यादा लगने वाला है, तो आप उसी टास्क को करने के लिए सौ डॉलर दो सौ डॉलर तक भी चार्ज कर सकते हो। अब इन वेबसाइट्स के ऊपर जितना कम आप चार्ज करोगे उतने ही ज्यादा टास्क आपको मिलेंगे। तो स्टार्टिंग के डेज में अपने जो रेट्स हैं उन्हें थोड़ा कम रखना और धीरे धीरे जैसे आपको यार एक्सपीरियंस हो जाए तो फिर आप अपने चार्जेस को बढ़ा भी सकते हो। तो गाइज यही थे वो कुछ मेथड जिनके ऊपर काम करके आप एक अर्निंग जनरेट कर सकते हो और मैंने खुद पर्सनली इनके ऊपर काम किया हुआ है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको जो भी चीज समझ आई हो, जो भी मेथड समझ आया हो, आप उसको टाइम देना और वहां पर काम करना, क्या पता फ्यूचर में जाके वही आपका एक फुल टाइम करियर बन जाए। तो गाइज यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर देना। कोई चीज समझ ना आई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। That's all for this video. I will meet in the next one. Till then bye bye.